हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज एक नए दिन की शुरुआत हो चुकी है और अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े पाँच और मैं उठ चुकी हूँ और बाहर अभी भी लाइट सारी जल रही हैं, जैसा कि आप सब देख सकते हो। और सबसे पहला काम होता है फ्रेश व्रेश होना, ब्रश करना। उसके बाद सीधे आना होता है हमें किचन में, क्योंकि सुबह सुबह बहुत जल्दी होती है काम की। बच्चों के लिए टिफ़िन तैयार करना होता है। तो यहाँ पे माही भी सुबह उठ चुके हैं और सुबह उठते ही इनको देते हैं हम लोग गर्म पानी। फ़िलहाल अभी तो गर्म पानी नहीं दे रहे हैं, मतलब नॉर्मल पानी दे रहे हैं। और फिर मैं आ जाती हूँ किचन में इन लोग दोनों का टिफ़िन तैयार करने के लिए। और इधर माही भी अपना ब्रश कर चुके हैं, मुंह पोंछ रहे हैं। और सुबह सुबह बेचारा बच्चा, इसको भी आलस आती होगी, बड़ों को आलस आती है तो फिर बच्चे तो बच्चे ही होते हैं। तो थोड़ा इधर उधर माही टहलते वहलते रहते हैं, फिर उसके बाद एक्टिव होते हैं कुछ टाइम बाद। तो यहाँ पे मैंने चढ़ा रखा है एक साइड करेला अपने और अपने हस्बैंड के लिए, और दूसरे साइड मैं बना रही हूँ पराठा। और माही जो कि करेला माही को नहीं पसंद है, किसी भी बच्चे को नहीं पसंद होगा क्योंकि करेला थोड़ा सा कड़वा लगता है। तो माही के लिए बना है थोड़ा सा आलू भुजिया। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ पराठे अभी फ़िलहाल, जब तक माही नहा वहा के अपना तैयार होते हैं तब तक इनका नाश्ता बन जाता है। और ये ये नहाना नहलाने और तैयार करने का काम इनके पापा कर लेते हैं। और वैसे भी वो हर काम में मेरी हाथ बटाते हैं। वो घर की कोई भी जिम्मेदारी हो, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी, ऐसा नहीं होता है कि सिर्फ मेरे ही जिम्मे रहता है कोई भी काम, ऐसा बिल्कुल नहीं है मेरे घर में। वो बराबर की हिस्सेदारी करते हैं हर काम में, जिससे कि बहुत सुकून मिलता है, बहुत अच्छी खुशी मिलती है मुझे एक कि मतलब पति लोग भी ऐसे होते हैं। मैंने तो नहीं देखा था अपने आसपास कहीं, मतलब अपने घर में मैंने नहीं देखा था ऐसा। लेकिन ससुराल आने के बाद यहाँ के सारे लोग इतने अच्छे हैं, इतने केयरिंग, इतने हेल्पिंग नेचर के हैं कि मैं बता नहीं सकती। तो अच्छा लगता है मैं, और बहुत ही लकी फील होता है मुझे कि इतने अच्छे लोग मिले मुझे। तो उसके बाद मैं इन लोगों का पैक कर रही हूँ टिफ़िन, और उधर माही का नाश्ता भी चल रहा है बैठे-बैठे।
तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले तो माही के लिए पैक किया मैंने दो पराठा और आलू की भुजिया और फ्रूट के लिए आम पूछा मैंने माही से। आम वैसे तो पसंद है माही को, लेकिन वो पीला पीला जो बड़ा वाला आम होता है वो वाला पसंद है, जो अभी फ़िलहाल उतना नहीं मिल रहा है। तो अभी ग्रीन छिलके वाला आम जो है वो माही बोलता है ये कच्चा है, इसका छिलका तो ग्रीन है, ये पका नहीं है। तो फिर आम नहीं रखा मैंने, तो आम के मतलब फ्रूट के लिए मैंने खीरा रख दिया था और खीरा भी खा लेता है माही। तो यहाँ पे टिफ़िन मैंने रख दिया था माही का और ये लोग निकल लिए थे। उसके बाद फिर से मैं आ गई हूँ किचन में और दूध से मलाई निकाल रही हूँ मैं, क्योंकि थोड़ा बहुत घी बन जाता है तो सही रहता है, फ्रेश घी मिल जाता है। और यहाँ जो अभी मैं दूध जो भैया दे रहे हैं ठीक ठाक दे रहे हैं, मतलब अभी थोड़े दिन पहले मैंने किसी और से लिया था, वो सही नहीं दे रहे थे, फिर मैंने उनको मना कर दिया कि बहुत ज़्यादा पानी डाल के दे रहे हैं, एकदम पतला सा दूध, दूध लग ही नहीं रहा है, तो उनको मना कर दिया। फिर मैंने दूसरे दूसरे दूध वाले भैया से ले रही हूँ, वो थोड़ा सही दे रहे हैं। तो एक साइड मैंने चाय भी रख दिया है कि जब तक माही के पापा छोड़ के आएंगे माही को तब तक चाय बन बन चुका होगा। और ये भी माही के साथ साथ नहा लेते हैं, पूजा वगैरह कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने चाय चढ़ा दिया था और बिना अदरक के चाय ऐसा तो हो ही नहीं सकता। आ, काली मिर्च और इलायची पाउडर बिना मतलब ये सब बिना डाले ना चाय का मज़ा ही नहीं आता है, फिर मुझे नहीं पसंद आता है। फिर मैंने दूध वाले बर्तन को खाली कर लिया था क्योंकि इसी टाइम पे दूध वाले भैया भी आते हैं तो दूध को रखने के लिए। और जो बचा दूध था उसको मैंने कप में रख के फ्रिज में रख दिया है, शाम को चाय बन जाएगी। और अभी के दूध के लिए मैंने बर्तन साफ़ करके रख दिया था। और ये भी माही को छोड़ के आ गए थे तो मैंने इनके लिए नाश्ता भी निकाल दिया था। रात की सब्ज़ी थी लौकी और चने की, वो भी बची हुई थी, तो इन्होंने बोला कि वो भी गर्म करके मुझे दे दीजिए। तो मैंने थोड़ा सा करेला और थोड़ा सा लौकी चना दोनों निकाल दिया था और साथ में हमारा चाय भी बन चुका है। तो हमने सोचा कि चलो बैठ के आराम से नाश्ता कर लेते हैं। और अभी क्या है ना कि सुबह मतलब एक घंटे का टाइम मिल जाता है हम लोग को, सात से आठ, क्योंकि आठ बजे ये निकलते हैं और सात बजे माही को छोड़ के मतलब घर आ जाते हैं। तो आराम से हमारा नाश्ता पानी हो जाता है साथ में। और फिर नाश्ता करने के बाद एक घंटा हम लोग बैठे बैठे कब ख़त्म हो जाता है पता ही नहीं चलता है। एक घंटा में मतलब उस बीच में कोई काम नहीं होता, बस हम लोग साथ में बैठे रहते हैं, रील्स वील्स देखते हैं या फिर बातें बातें करते रहते हैं।
तो ये भी चले गए थे और मैंने दोपहर के लिए दाल भी भिगो दिया था। उसके बाद बचे थे जो बर्तन चाय वाय के, मैंने सोचा कि पहले मैं किचन ही क्लीन करती हूँ सबसे पहले, मतलब किचन का काम जैसे ही ख़त्म होता है और बीच-बीच में मैं क्लीन करते रहती हूँ कि ताकि एक ही बार में बहुत ज़्यादा मतलब सफाई बहुत ज़्यादा ना करनी पड़े, इसलिए थोड़ा-थोड़ा मैं करती रहती हूँ। तो इससे क्या होता है कि बर्तन भी ज़्यादा इकट्ठा नहीं होता और काउंटर टॉप पे भी ज़्यादा गंदगी नहीं फैलती है। एक दिन की बात है, मैं ऐसे ही रील्स देख रही थी तो एक वीडियो सामने आया जिसमें एक बहन बोल रही थी कि मतलब हम होम मेकर्स के लिए जो ऑफिस में जाके काम नहीं करती या घर से बाहर जाके काम नहीं करती, उनके लिए था ये वीडियो कि क्या आप सारे दिन बिस्तर सही करते रहते हो, पर्दे लगाते रहते हो, किचन साफ़ करते रहते हो, ये सब काम छोड़ के आप खुद पे ध्यान दो। तो क्या आप सब इससे सहमति अपना जताते हैं इस बात पे कि हमें ये सब काम नहीं करनी चाहिए, सब कुछ छोड़ छाड़ के अपने ऊपर ध्यान दो? भाई तो मेरे हिसाब से देखो, सबसे पहला तो किसी भी काम की शुरुआत हमारे घर से ही होती है। तो सबसे पहला ज़रूरी काम तो है हम अपने घर को अच्छे से रखें, घर को मेंटेन करके रखें, ऑर्गेनाइज करके रखें, साफ़ सुथरा रखें। और हाँ, ये ये हो सकता है कि ये हमारी बस हमारी जिम्मेदारी नहीं हो सकती, क्योंकि घर में जितने भी लोग रहते हैं ये उन सबकी जिम्मेदारी बनती है कि घर को अच्छे से रखने में मतलब हेल्प करें। तो ये कहना गलत है कि ये सब काम क्यों करते रहते हो, छोड़ के आप खुद पे ध्यान दो। ऐसा नहीं है कि हम घर के कामों के साथ खुद पे ध्यान नहीं दे पाएंगे या ध्यान नहीं देते हैं या ध्यान नहीं दे सकते। ऐसा भी है कि हम घर के कामों के साथ-साथ खुद पे ध्यान दे सकते हैं, खुद के शौक़ पूरे कर सकते हैं, मतलब जो मन में आए वो आप कर सकते हो घर के कामों को करते हुए। और घर वो पहला जगह है कि आप कहीं देश दुनिया कहीं से घूम के आओ, लेकिन घर में आते ही जो सुकून मिलता है ना हमें, वो कहीं और नहीं मिल सकता, कहीं नहीं मिल सकता। ऐसा मेरा मानना है। और मुझे लगता है ऐसा सबके साथ ही होता होगा कि वो कहीं से भी चाहे घूम के आए, लेकिन जो सुकून अपने घर में, अपने रूम में, अपने बेड पे मिलता है वो कहीं नहीं मिलता है। तो ऐसे में अगर Hamara ghar साफ़ सुथरा नहीं होगा तो अगर हम कहीं से आते भी हैं या फिर कोई आता है हमारे घर में तो फिर वो देखने में नहीं अच्छ-, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। और ये बिल्कुल गलत बात है कि हम अपने घर को सही से ना रखें, बल्कि उसको छोड़ छाड़ के हम पहले खुद पे ध्यान दें। खुद पे ध्यान देना भी बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है खुद पे ध्यान देना, खुद के शौक़ पूरे करना, लेकिन हम दोनों साथ, दोनों काम साथ-साथ कर सकते हैं।
तो आप सबकी क्या राय है, आप सब कमेंट में ज़रूर बताना। तो इस तरह से आज का मेरा काम होता है ख़त्म और इसके बाद से अभी मतलब सारा काम हो चुका है मेरा सुबह का जितना भी होता है डेली रूटीन का। उसके बाद भी टाइम बचता है यार कि हम अपने खुद के लिए टाइम निकाल सकें, क्योंकि अभी बच्चे के आने का टाइम तो है, अभी तीन चार पाँच घंटे का टाइम होता है हमारे पास, इसमें हम कर सकते हैं यार अपने लिए कुछ भी। तो यहाँ पे मैं नहा वहा के हो चुकी हूँ, मतलब नहा चुकी हूँ और थोड़ा सा सेल्फ़ केयर कर रही हूँ, जो कि सबको करना चाहिए। तो थोड़ा सा तैयार हो लेना चाहिए कि जब भी हम खुद को मिरर के सामने देखें तो अच्छा फील हो, कॉन्फिडेंट लगे हम, कॉन्फिडेंस आए एक हमें अपने आप को देख के। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हम किसी को दिखाने के लिए ही सुंदर दिखें, खुद को अच्छा दिखने के लिए भी सुंदर दिखना ज़रूरी है। तो इसलिए मैं अपना डेली का सेल्फ़ केयर ज़रूर करती हूँ और थोड़ा सा तैयार भी होती हूँ। हल्का सा लिप बाम लगा लिया, हल्का सा लाइनर लगा लिया, लाइनर ना भी लगाएं, थोड़ा सा आ, मतलब अच्छे से बाल कंघी कर लिया, हल्का सा टिंटेड लिप बाम लगा लिया, तो ये सब मैं ज़रूर करती हूँ। और घर के कामों के साथ साथ तो कोई भी कर सकता है, घर का काम भी कर सकता है और खुद पे ध्यान भी दे सकता है। और ख़ुद पे ध्यान देने का मतलब ये नहीं कि
जो वर्किंग लेडीज़ हैं उनको भी कहीं न कहीं अपना घर संभालना होता ही है।
कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने अपनी Family के लिए, अपने बच्चे के लिए अपना जॉब छोड़ा है यार, कि बच्चे बच्चे का वो टाइम फिर से नहीं आएगा कि बच्चा फिर से छोटा होगा, फिर से ये यही टाइम होता है बच्चों को सीखने सिखाने की, यही उम्र होती है। तो बहुत से पेरेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने अपनी जॉब छोड़ के अपने पूरा अपना मतलब टाइम बच्चों को दिया है, परिवार को दिया है। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं। तो कोई भी काम मतलब घर का काम हो या बाहर का काम हो, मेहनत तो सब में लगती है, चाहे घर घर में करो चाहे बाहर करो। तो सबकी अपनी अपनी प्रायोरिटी है कि कौन किसको कहाँ रखता है। तो इस हिसाब से लोग अपना चूज़ करते हैं कि उन्हें जॉब करना है बाहर जाके या अपना अपने बच्चे को टाइम देना है, अपने Family को टाइम देना है, अपने घर को सही से ऑर्गेनाइज करके रखना है। कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो।